मनुक दे अंदर दैवी शक्तियादा पंडा चिप्या प्या है साधना दे राही ही अंते करंदी सुत्ति शक्तिया जागरी थुंदिया हन पंडित्षी राम शर्मा चार्य पुस्तगदाना व्यक्तित्व परिश्कार्दी साधना अध्यात्म विज्ञान दैवी चेतना दे ल ता प्रापत कार सकदा है, सादना शबद्दे राही ही असी उस दी श्रेश्टता दा अंदाज्या लगा सकदे हा, सादना विच ओ प्रचंड शकती है जिसनु जागरित करदे ही असी इश्वरी सक्ता दे वर्धाना नू संबाल सकदे हा, हर एक सादना दा उदेश इखी है, पावनामा इच्छामा विचारते हिम्मत नू ईश्वरी नियमा दे मुताबिक तालना तो हड़े सामने पेश है ए पुस्तक जो दस्दी है कि साधना दे क्रम नू निश्चित करनते हर एक व्यक्ति नू अपना जीवन साधना परवादे अनकूल ताल लेना चाहिदा है अते अपने नित दे कम्मा मान अते अंते मंदी सुधी दी पावना रखनी चाहिदी है जिस्तो साधी इंदरियां अते मान दा शोधन संभव है पुस्तक दे सद्वाक अंदर दी देवी शक्तियानू जगावना साधना तो ही संभव है साधना दा क्रम दिन पर दे कम्मा दे नाल जुड़ दे चोवी कंटे चलदा है विक्तित्व परिशकार दे लई उपासना अराधना दे नाल साधना बहुत मत्ता पुरुन है स्वेरे जागरन आतम बोधी साधना तो शुरू होया साधना दा क्रम पावनावा दे नाल जुड़ के रातनु सोन तो पहला तत बोधी साधन नाल ही समाप्त होनी चाहिदी है साधना पवित्तर तातारन करंदी योग्यता वदाउंदी है मानवी सक्षियत विच अनंत शक्तियतो संपर्क वदाउन लेंदेंदी शक्ति है प्रानवान होंते ही साधना स्थर्द व्यक्ति ही असधारन काम कर सकदा है पुस्तक दे मुख बिंदु आतम बोध्धी साधना, जब पतेत्यान, नाध्योग साधना, प्राणा कर्षन प्राणायां, तत बोध्धी साधना, गायत्री उपासन दा विदीवधाना.